shivpuri जिले के बदरवास में वन भूमि पर लहराती सरसों की फसल जंगली जानवरों को रोकने के लिए कर दी गई है खैर के पेड़ों से तार फेंसिंग। shivpuri के बदरवास वन परिक्षेत्र के गढ़खेड़ा सब रेंज की सोनपुरा में बीट के जंगल में सरसों की लहराती खेती फोटो वीडियो सामने आए हैं, जहां सैकड़ों बीघा वन भूमि पर आसपास के ग्रामीणों ने कब्जा कर उक्त जमीन पर न सिर्फ खेती की बल्कि जंगली जानवरों को रोकने के लिए सैकड़ों की संख्या में खड़े खैर के पेड़ों को काटकर फसल को बचाने के लिए तार फेंसिंग भी कर दी गई। जानकारी के मुताबिक सोनपुरा में बीट के जंगल के कच्छ क्रमांक बारह पंद्रह बारह ग्यारह बारह चौदह में बड़े क्षेत्र में पहले जंगल को काटकर जमीन को समतल किया गया और फिर बाद में वन भूमि पर कृषि उपयोग के लिए बनाते हुए ग्रामीणों ने खेती करना भी शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, फसल उगाने के बाद जंगल में सैकड़ों खैर के पेड़ों को काटकर जंगली जानवरों को खेतों में जाने से रोकने के लिए खैर के पेड़ों के जरिए तार फेंसिंग भी कर दी गई। खास बात यह है कि इसके बावजूद वन विभाग को इसकी भनक तक नहीं लग सकी या फिर जंगल पर अतिक्रमण मिलीभगत के चलते संभव हो सका। इस मामले डीएफओ सुधांशु यादव का कहना है कि कुछ ग्रामीणों ने पहले से उक्त जमीन पर कब्जा किए हुए हैं, जिसके द्वारा खेती की जा रही है। उन्होंने नोटिस जारी किए हैं कि जल्द ही वन भूमि को अतिक्रमण मुक्त करा लिया जाएगा। इसके साथ ही किसी भी प्रकार से नए कब्जों को अब वन विभाग होने नहीं देगा।